दर्शकों, Guru Purnima, आषाढ़ पूर्णिमा, महर्षि वेद व्यास जी के नाम से जाने वाली व्यास पूर्णिमा, पूरे भारत भर में ये पर्व बड़ी धूमधाम से, भक्तिभाव से मनाया जाता है। इस दिन का महत्व हर शिष्य जानता है। अपने जीवन में ज्ञान का उजियारा लाने वाले गुरु, सद्गुरु, उनके प्रति अपनी कृतज्ञता भाव प्रकट करना, उनका सम्मान करना, हर शिष्य आज ये करना चाहता है। इस दिन का महत्व क्या है, इसके बारे में और बातें करेंगे, जानेंगे। और इसलिए आज स्टूडियो के हमारे आज के इस दिन के खास मेहमान हैं श्री बालकृष्ण राजाराम जी जोशी। जय श्री साईं जोशी जी।
जय साईनाथ।
मैं वीणा दिघे, Saileela TV की सभी दर्शकों की ओर से आपका स्टूडियो में स्वागत करती हूँ।
जय साईनाथ।
वैसे तो दर्शकों, इनका परिचय कराने की कोई ज़रूरत है ऐसे मुझे लगता नहीं है, बिकॉज़ नाम ही काफ़ी है। ऐसा अगर मैं कहूँ तो आप जान जाएंगे। जोशी जी, गुरुजी आज हमारे साथ हैं, जिन्होंने बहुत साल, लगभग 36 साल Shri Saibaba संस्थान विश्वस्त व्यवस्था शिरडी साई बाबा समाधि मंदिर में बाबा की सेवा की है। तो जोशी जी को हमने खास तौर पे आज के इस पावन अवसर पर यहाँ आमंत्रित किया है। सबसे पहले आपका स्वागत करती हूँ और फिर पहला प्रश्न हम ये जानना चाहते हैं, Guru Purnima ये दिन, ये जो खास दिन है, इसका महत्व पुराणों से जो चला आ रहा है, चलता आ रहा है, ये परंपरा हम निभा रहे हैं, इस दिन का महत्व आप कैसे विशद करेंगे?
जय साईनाथ। Guru Purnima महोत्सव, ये Guru Purnima अपने शिष्य के लिए गुरु को प्रणाम करना, गुरु को उतराई होने का दिन है। इसको व्यास पूर्णिमा भी बोलते हैं कि परंपरा के अनुसार जब विष्णु भगवान ने व्यास का अवतार लिया और श्रीमद् भागवत के पहले अठारह पुराण की निर्मित की और उनको स्वयं नारद मुनि ने श्रीमद् भागवत का, भागवत पुराण का तैयार करने के लिए बता दिया कि भगवान की लीला के विशेष घी तो आपके पूरे अठारह पुराण पूरे हो जाएंगे और उनको मन को शांति मिल जाएगी। इसीलिए स्वयं नारद के ना, नारद मुनि से अनुग्रह लिया और व्यास जी ने स्वयं अठारह पुराणों का निर्माण किया।
वेदों का ही छेद करके कम से कम शब्दों में वेदों का अर्थ बताने के लिए व्यास का अर्थ हुआ है। इसीलिए व्यासोच्चिष्टम जगत सर्वम ऐसा वाणी में है, शास्त्र आधार भी है कि उन्होंने वेद का जो शास्त्र आधार है उसका अर्थ है वो सामान्य जनताओं के लिए बताने के लिए उनका अवतार हुआ, इसलिए वो परम गुरु हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो परम गुरु होने के कारण भी सत्रह पुराणों का निर्माण करने के बाद भी मन चंचल हो गया।
हम्म।
इसीलिए स्वयं नारद मुनि ने उनके गुरु बनकर उनको श्रीमद् भागवत की रचना करने के लिए बता दिया और वो रचना पूरी हो गई और व्यास सभी जगत के गुरु हो गए।
अच्छा। हम्म।
तो कृष्ण परमात्मा ही सभी जगत के गुरु है कि उन्होंने भगवत गीता का निर्माण किया। और कृष्ण वंदे जगत गुरु, ये प्रार्थना भी है भगवान की कि भगवत गीता उन्होंने बताई, इसलिए जगत को असली वेदों का ज्ञान प्राप्त हुआ और वो ज्ञान की प्राप्ति Guru Purnima के अवसर पर उन्हें मिल गई और उनको ही गुरु मानने लगे व्यास, और व्यास तो सभी जगत के गुरु हैं। इसलिए व्यास पूजा करने का Guru Purnima का दिन आषाढ़ शुद्ध पूर्णिमा को महापर्वणी है। अपनी जो जो गुरु है वो गुरु की पूजा करना, गुरु को वस्त्र प्रदान करना, गुरु को उतराई होना, क्योंकि गुरु को उतराई होना तो अपना पूरी जिंदगी अर्पण की तो हो नहीं सकता है, किंतु गुरु की पूजा करके उनको षोडशोपचार पूजा करके उनको वस्त्र सुवर्ण जो अपनी ऐहिक ताकत है उससे पूजा करना, ये इसीलिए Guru Purnima का दिन महोत्सव मनाया जाता है। ये Guru Purnima महोत्सव के ऊपर अपने शिष्य और गुरु का ये परंपरा के अनुसार जो पूजा करने का दिन है वो दिन भी सभी सनातन धर्म के अनुसार सभी ऋषियों मुनियों को और व्यास ने स्वयं ही Guru Purnima का शुरू किया उत्सव कि ये उत्सव है कि चातुर्मास आरंभ होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शयनी एकादशी के बाद चातुर्मास आरंभ होता है और संन्यासी का चातुर्मास Guru Purnima के आरंभ होता है।
हाँ। हम्म। अच्छा।
इसीलिए जो बाल संन्यासी, संन्यासी, प्रपंच के बाद संन्यास लेने वाले सभी का चातुर्मास शुरू होता है Guru Purnima के दिन।
Guru Purnima से, अच्छा।
इसलिए व्यास की पूजा करके जहाँ वो गुरु है वही दो महीना तक, यानी भाद्रपद शुद्ध पूर्णिमा का पौष्पति पूर्णिमा तक उनका चातुर्मास दो महीने का होता है और आम आदमी का चातुर्मास होता है चार महीने का।
हम्म। हम्म। अच्छा। चार महीने का।
तो आषाढ़ शुद्ध शयनी एकादशी से प्रबोधिनी एकादशी कार्तिक शुद्ध एकादशी तक ये चार महीने का होता है।
हम्म हम्म।
तो उसकी शुरुआत Guru Purnima के दिन होती है।
से, अच्छा।
इसलिए शिष्य के लिए गुरु की पूजा करने के लिए, उत्तरायण होने के लिए महोत्सव बहुत बढ़िया है।
हम्म। वाह, आज बहुत ही अनसुनी बातें आपने Guru Purnima के बारे में हमसे साझा कर रहे हैं, बता रहे हैं गुरुजी आप। हम ये जानना चाहते हैं गुरुजी, आपने इतने सालों तक शिरडी मंदिर में तीन दिवस चलने वाली Guru Purnima उत्सव में ये आपने देखी है, आपने पूजा बांधी है बाबा की। मैं ये जानना चाहती हूँ, जो भाविक भक्त शिरडी तक नहीं आ पा पहुँचते, नहीं आ पाते, अपने घर में रहकर Guru Purnima करते हैं, पूजा करते हैं, तो किस तरीके से से Sai Baba की सेवा करे, किस तरीके से Guru Purnima मनाए अपने घर में रहकर?
प्रापंचिक भक्तों के लिए हर शिरडी का तो एक खासियत है कि जब बाबा बुलाते हैं तब शिरडी में लोग आते हैं।
हम्म।
अपन स्वयं मना कर कभी यात्रा नहीं कर सकते, यह आज तक का अनुभव है।
हम्म। हम्म।
तो जो साईं भक्त बाबा के लिए अपने बाबा को गुरु मानते हैं, उन्हों को अगर अपने घर में ही पूजा करनी है तो घर में आप पूजा कर सकते हैं।
हम्म।
बाबा को वहाँ अपनी प्रतिमा रखकर या बाबा की मूर्ति रखकर पूजा कर सकते हैं।
हम्म।
पूजा करते समय षोडशोपचार पंचोपचार पूजा करो कि जो अपने पास है उसीलिए ज़्यादा भागदौड़ करने की जरूरत, क्योंकि अपने मन में आदर भाव होना चाहिए कि मैं बाबा मेरे घर में पधारे हैं और बाबा की मैं पूजा कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो बाबा को नहलाने का, बाबा को अभिषेक करने का, षोडशोपचार पूजा करना, गंध अक्षत पुष्प पुष्पमाला वस्त्र प्रदान करने का, बाबा को नैवेद्य दिखाने का और बाबा की आरती करने का, ये घर में बैठ के भी आप कर सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि कई लोग ऐसे हैं कि अभी हम छत्तीस साल में हमें अनुभव है कि कई लोगों में घर में जाने का मुझे मौका मिला, तो बाबा हम शिरडी वालों को बाहर इसीलिए भेजते हैं कि देख भक्त लोग कैसी भक्ति करते हैं, वो देखने के लिए हमें लोग भेजते थे हम।
हम्म।
और हम कई लोगों को देखा है कि काकड़ आरती टीवी पे लगाकर वो लोग काकड़ आरती करते हैं और बाबा का स्नान शुरू हो गया तो वो मूर्ति का स्नान शुरू करते हैं।
हम्म। हम्म। वाह।
तो बाबा को जैसे पुजारी बाबा को स्नान नहलाते हैं वैसे ही वो नहलाते हैं कि बाबा को दूध का पंचामृत का अभिषेक करने का, बाबा को पुरुष सूक्त बोलने का, बाबा के अभिषेक के टाइम समाधि मंदिर में पुरुषोक्त, हिरण्य सूक्त और पवमान का सूक्त का अभिषेक होता है और उसके बाद विष्णु सहस्त्रनाम लगाया जाता है।
अच्छा। हम्म।
तो कई भक्तों के घर में भी विष्णु सहस्त्रनाम चालू करके कैसेट पे, अगर कहीं कंठस्थ है तो कंठस्थ भी बोलते हैं।
अच्छा। ओहो। हम्म।
तो विष्णु सहस्त्रनाम बाबा को सबसे प्यारा है।
अच्छा।
अगर किसी को वेदों का ज्ञान नहीं है, पुरुष सूक्त नहीं आता है, तो कोई जरूरत नहीं है, विष्णु सहस्त्रनाम बोल के ही बाबा की पूजा कर सकते हैं कि स्वयं विष्णु का अवतार बाबा हुए हैं।
वाह वाह। हम्म।
तो अगर कंठस्थ नहीं हो तो आप कैसेट लगाकर विष्णु सहस्त्रनाम सुनते सुनते बाबा की पंचोपचार पूजा की तो बाबा की पूजा मिल जाती है।
हम्म।
और वही से अनन्य भाव से बाबा को पूजा करने के बाद साष्टांग दंडवत तो अपने अपराध की क्षमा मांग ली और पूजा सब उनके चरणों को में अर्पण की, तो बाबा की वही Guru Purnima का महोत्सव मनाया जाता है।
हम्म।
और बाद में जब कभी आप शिरडी में आए तो बाबा को वस्त्र प्रदान करो, बाबा को जो अपने के ऐहिक सबके दिया है बाबा ने, उसमें से आपने जो चाहे वो आप बाबा को अर्पण कर सकते हैं।
अच्छा, अरे वाह। गुरुजी, श्री साई सच्चरित्र का पारायण कई लोग चाह के हुए भी नित्य नहीं कर पाते, लेकिन अगर इस खास दिन पे Guru Purnima के दिन अगर वो पारायण करना चाहे तो क्या कोई कुछ नियम वो उन्हें अनुसरने हैं ये पारायण करते वक्त?
हेमाडपंत ने गोविंद दाभोलकर ने साई चरित्र लिखा है, उसमें सेंटेंस दिया है कि अगर आप साई चरित्र का पारायण नहीं कर सकते तो हर दिन एक पाठ करो, एक चैप्टर पढ़ो।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो नहीं कर सके तो गुरु भक्ति का जो जो अध्याय में गुरु और शिष्य का संवाद है वो अध्याय का पठन करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हम वही बताते हैं कि बाबा की गुरु गीता ये बत्तीस यानी थर्टी टू अध्याय क्रमांक में स्वयं बाबा ने गुरु की आवश्यकता बताई है।
हम्म। हम्म।
वैसे कि थर्टी नाइन और फिफ्टी वन और थर्टी टू ये तीन अध्याय की गुरु भक्ति।
हम्म।
थर्टी नाइन में बाबा ने स्वयं बताया कि गुरु के बिना ज्ञान अधूरा है।
हम्म।
वो अधूरा है इसलिए कि किसी न किसी गुरु की आवश्यकता है, वो गुरु होना जरूरी है। इसलिए गुरु अगर होगा तो उस पथ पे जो अपने को दिखाएंगे वो पथ में अपन चलना है। तो तद्विति प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेशन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शना, ये भगवत गीता का चौथा अध्याय है।
हम्म। हम्म।
चौथा अध्याय में स्वयं कृष्ण भगवान ने बताया है कि गुरु को अनन्य भाव से शरण जाकर प्रतिप्रश्न किया तो गुरु आपको ज्ञान देते हैं।
हम्म।
तो इसका विश्लेषण स्वयं चांदोरकर को स्वयं बाबा ने 39 और 51 चैप्टर में स्वयं दिया है।
अच्छा।
वो वेदांत बताया है कि गुरु को शरण कैसा जाना, गुरु की पूजा कैसी करना, गुरु की प्रार्थना कैसी करना, ये बताया। अगर गुरु को शरण गए, गुरु के वाक्य जो है उस वाक्य के अनुसार आपने अपना रहन सहन किया तो आपका अंतिम कल्याण होता है और गुरु आपको संभालते हैं। इसका जवाब थर्टी टू अध्याय में है कि इतना सुंदर कथानक है उसी में कि मैं संक्षिप्त स्वरूप में आपको बताएंगा कि गुरु की आवश्यकता है जिंदगी में।
अच्छा। हम्म। हम्म।
इसीलिए वो दिखने के लिए बाबा का चमत्कार बाबा ने वो किया कि चार प्रबुद्ध, चार उनके दोस्त थे, वो बहुत बड़े विद्वान थे।
हम्म। हम्म। सहपाठी।
वो विद्वान सहपाठी मिलकर भगवान को खोजने के लिए जंगल में गए।
हम्म। अच्छा, हाँ।
वो जंगल में जाने के बाद स्वयं स्वयं को वेदोनारायण समझते थे, हम अपने तरीके से भगवान को खोलेंगे।
हम्म। अच्छा।
मगर उसी में देखो चार फर्क था।
हम्म।
एक बोलता है कि स्वयं चल के दिखाना तो वो चाहिएगा, भगवान मिलेगा।
हम्म।
दूसरा बोलता था कि अगर
हम्म।
आप गुरु की आवश्यकता नहीं है। अगर अपन भागवत पुराण हो, कोई किताब हो, तो विशेष में पढ़कर आप उसके पथों पर चलने के लिए अगर चले तो आपको भगवान मिलेगा।
हम्म।
अपन करेगा तो हो करेगा, अपन क्रिया किया तो भगवान आपको मिलेंगे।
अच्छा, कर्म है।
तो इसलिए वो स्वयं के कर्म को विश्वास था।
हम्म।
और चौथा बोलता था कि नहीं, अपन सब परस्वाधीन रहने का, गुरु के अधीन रहने का, गुरु जैसे बोलेंगे वैसे आप पथ पे चलेंगे तो आपको मिल जाएगा। अभी ये चारों में बाबा की स्थिति ऐसी थी कि चौथे नंबर की, ये गुरु के वचन के ऊपर चलते थे।
हम्म।
चलते चलते जंगल में जाने के बाद एक वनजारी, वन में रहने वाला एक आदिवासी उनको मिला, तो उन्होंने नमस्कार करके उनको राम राम किया और बोल दिया कि भैया इतने धूप में आप कहाँ चले हैं,
हम्म। हम्म।
तो आप जा रहे तो आपको मार्ग दिखाने के लिए कोई अंगुली निर्देश करने वाला चाहिए, यानी कि अपने को गुरु चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो बोले हमें कुछ जरूरत नहीं, हम स्वयं विद्वान हैं, हम स्वयं आपके पाँव पे खड़े होकर हम चलेंगे, हम दिखाएंगे।
हम हम ढूंढ लेंगे।
तो ठीक है भैया, आप नहीं बता सकते तो मत बताओ, आपको जो खोजना है वो खोजो। किंतु मेरा एक सवाल, एक बात है कि जो मानो आप कि दोपहर के बारह बज रहे हैं, भूख लगी होगी, तो मैं जो आपको रोटी देता हूँ तो रोटी खाइए, पानी पीजिए और आप जाइए। तो विद्वानों ने नहीं माना, तो बोले नहीं, जब तक भगवान नहीं मिलता, जब तक हमारा साध्य साध्य नहीं होता, साधन से साध्य नहीं मिलता, तब तक हम नहीं खाना खाएंगे।
अच्छा, वो भी नहीं माना। हम्म। हम्म।
तो वो चले गए।
हम्म।
मगर बाबा के मन में विचार आया कि यार दोपहर हो रही है और अपने को भूख लगी है और दिल सब अवयव पेट के लिए आपको देख रही है, तो वो होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने मान लिया कि नहीं, बस मेरे गुरु ने बताया है कभी मुझे कि जो कोई आपको अन्न दे देगा तो वो आपका स्वीकार करना चाहिए, और वो स्वीकार किया तो वो शुभ शकुन समझना।
अन्न दे। हम्म। स्वीकार करना। अच्छा।
तो बाबा ने बैठ गए, बाबा ने वो चतकुर उनका रोटी खाया, पानी पिया, ये लोग चले गए और बाबा पीछे रह गए।
हम्म।
तो उन्होंने खाने के बाद उनका पेट भर गया और वो फिर गुरु को नमस्कार करके चलने लगे। तो अकस्मात उनके गुरु उनके पास आ गए और बोले कि आप क्यों वादा विवाद कर रहे हैं?
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने बता दिया कि हम ऐसे खोज रहे हैं कि अपने अपने कर्म से भगवान मिलता है क्या, अपने तरीके से आप भगवान को मिलते।
हम्म।
मैंने बोले गुरु, अगर गुरु के वचन के ऊपर चलेगा तो आपको जरूर मिलेगा, मेरे साथ आओ, मैं आपको जरूर दिखाएगा।
हम्म।
तो बाकी तीनों ने नहीं माना, गुरु ने बाबा को, बाबा ने गुरु को मान लिया, तो बाबा के साथ में वो चले गए। बाबा की परीक्षा लेने के लिए गुरु ने क्या किया, उनके पाव बांधे, उनको उल्टा बावड़ी में डाल दिया, और एक दौर जो बाहर वृक्ष था वो नीम के झाड़ को बांध दिया, और वो बोले मैं अभी आता हूं, तब तक तो ऐसे ही रह दो।
ऐसे ही रहो।
तो वो चले गए। अभी उसी में वर्णन है कि गया दहा बारह घटका, यानी कि बहुत सारा टाइम हो गया।
हाँ। हाँ।
फिर गुरु वापस आ गए। गुरु ने उनको पूछा आप कैसे हो? तो बोले आनंद है, आपने वैसा रखा मैं उसी में आनंद है।
हम्म।
तो उन्हें झरझर से उनको निकाल दिया और अपने स्कूल में लेके गए। तो उसी टाइम बाबा ने वो दिखाया कि मराठी, बाबा ने मराठी में बताया है कि काय गुरु ने माझ्या मला शाळेत नेले, त्यांची शाळा काय सांगू, इतना सुंदर वर्णन किया है कि मुझे माँ पिता मेरा भाई बहन सबका मोह मुझे निरसन हो गया मेरा, और ओनली वन गुरु ही गुरु मुझे भासने लगे और गुरु ने मुझे परमात्मा का दर्शन दिखाया।
हाँ। कितनी सुंदर शाळा। हो।
तो ये गुरु का महत्व विशद करने के लिए ये कथा स्वयं बाबा ने भक्तों को द्वारका में बताई है। तो उसी में से गुरु का महत्व विशद किया, उसको गुरु गीता बोलते हैं।
हम्म। गुरु गीता।
तो बाबा का ये एक अनुभव है, बाबा का ये चलते चलते भगवत गीता सिखाने का तरीका है।
हम्म।
और बाबा का एक वचन था कि अगर आपने को घर से बाहर काम के लिए जाना हो तो पहले अपनी भाकर अपने साथ में रखने के लिए अपनी रोटी अपने साथ में रखो।
हम्म।
अगर अगर उसी टाइम किसी ने आपको खाने के लिए बोल दिया तो मना नहीं करने का, वो खाने का वो शुभ शकुन समझो, आपका काम वही पूरा हो जाएगा। ये बाबा ये सिखलाने के लिए उसी कथा, दूसरी कथा हुई है कि एक लेडीज उनके पास आई थी और उनको उन्होंने निश्चय किया था जब तक बाबा मुझे अनुग्रह नहीं देते तब तक मैं उपास रहे, क्योंकि मैं फास्ट रखूंगी।
हम्म। हम्म।
तो बाबा बोले, बाबा ने तो उसका रचना ऐसी की थी कि वो आ रही है, बाबा को तो अंतर नहीं थे, बाबा को मालूम था वो आ गई, आ रहने वाली है।
हम्म। हाँ, जान गए थे।
और दादा भट्ट बाबा के ये भक्त थे,
हम्म। हम्म।
तो ये दादा भट्ट यानी कि साठे के ससुर थे और वो कर्मकांडी थे।
ससुर। ससुर जी। हम्म। हम्म।
तो वो कानिटकर भाई उनके घर जाने के लिए उन्होंने चिट्ठी लेकर आई थी कि वह इनकी वहाँ सुविधा रखो और बाबा का दर्शन दिखाओ।
हम्म। हम्म।
तो उसके पहले कि उनको होली का उत्सव आ रहा था और बाबा सीधे साधे बोल दिए कि होली के दिन में मेरे लड़के अभी उपासी नहीं रहेंगे, उनका कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दादा को कुछ ये नहीं होगा क्योंकि दादा बोलते कि आप बाबा बोले हैं, मगर उसी टाइम उनकी पत्नी अस्पृश्य हो गई, चार दिन महीने के हो गए और खाना बनाने के लिए कोई नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये लेडीज आ गई, आते आते ही बाबा ने पहला उसको बता दिया, उपास तपास अपने को क्या करने का, अपने को कुछ जरूरत नहीं है, आप खाना बनाओ, दूसरे को खिलाओ, इसमें परमात्मा का स्वरूप मिलता है।
हाँ। <laughs> हाँ।
और जाओ दादा भटके के यहाँ खाना बनाओ, पूरनपूरी करो, मुझे भी पूरनपूरी खिलाओ और बच्चों को भी खिलाओ।
हम्म।
पहला उपदेश बाबा ने दिया।
तो उनको उपवास रखने का, फास्ट रखने का निर्णय तो वही गया द्वारका में भी।
गया।
तो ये उपदेश देने का तरीका बाबा का बहुत बढ़िया था।
हम्म।
इसीलिए थर्टी टू ये अध्याय महत्वपूर्ण है कि वो उसका पठन करो।
हम्म। हम्म।
दूसरा थर्टी नाइन उसी में जो बाबा का समाधि मंदिर का निर्माण हुआ है, किंतु नाना साहेब चांदोरकर को तद्वितीय परिपातेन परिप्रश्नेन सेवया इस मंत्र का अर्थ विशद करके गुरु की क्या जरूरत है ये बताने के लिए उन्होंने विश्लेषण किया, वेदों का अर्थ बताया है।
हम्म। हम्म।
इसलिए कम से कम साई भक्तों को सभी पूरा साई चरित्र पढ़ने की जरूरत नहीं है कि उन्होंने खाली ये तीन अध्याय पढ़े Guru Purnima के दिन तो बहुत बढ़िया हो जाएगा और साई चरित्र पढ़ने का पुण्य मिलेगा।
हम्म, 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 हम्म। वाह, वाह, वाह। हम्म, हम्म, हम्म।
अभी पूरा साई चरित्र पढ़ने की जिज्ञासा होती है आदमी को, तो वो अगर तीन दिन का सात दिन का पारण कर सकते हैं।
हाँ।
बाबा का पारण करने का तरीका बहुत सीधा साधा है कि बाबा बोलते हैं पारण करने का है तो कोई उपवास तापास कुछ रखने की जरूरत नहीं है, किंतु अपना देह शुद्ध होने के कारण अपने को आचरण शुद्धता होना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
वो शुद्धता क्या चाहिए कि अक्रोधने ही शौचपरे ही सतत ब्रह्मचारी भी
हम्म, हम्म।
नहीं परनिंदकाः परस्तुति भगवान की सेवा नहीं करना, उस सात दिन व्रतस्थ रहना, इट इज कॉल्ड नो उपवास तपस।
और किसी की स्तुति। हम्म। हम्म।
शुद्ध आचरण करो, स्नान पान करो, शुद्ध कपड़ा पहनाओ, कम से कम अपना मन स्वच्छ रहना चाहिए। कपड़ा स्वच्छ रहने से कुछ नहीं होता, मन स्वच्छ रहने के लिए क्या है कि आदमी से बहुत सारे प्रमाद होते हैं हर दिन, कोई कुछ के कारण नहीं होता तो निंदा भी करता है, कोई उनको खुश करने के लिए स्तुति करता है।
हम्म।
तो उन्होंने शास्त्रकारों ने दिखाई अक्रोध नहीं ही शौच पर ही, छोटे छोटे कारण से क्रोध निर्माण होता है तो वो साई चरित्र पढ़ते समय छोटे छोटे कारण से भी क्रोध नहीं करने का, क्योंकि आपको बाबा के होते हैं, बाबा की लीला पढ़नी है, इसलिए अपनी आचरण शुद्धता होना इंपॉर्टेंट है।
क्रोधित नहीं होना है। हम्म। हम्म।
इसलिए अक्रोध नहीं ही शौच पर ही, कम से कम आप
हम्म। हम्म।
बाहर किसी अगर गए तो हाथ पांव धोना, कुल्ला करना, मन जिससे प्रसन्न हो जाएगा वैसा आचरण करो। और दूसरा कारण है कि किसी की निंदा नहीं करना, वो बाबा को कभी पसंद नहीं था।
सबसे बड़ी बात है।
और किसी की स्तुति मत करो। स्तुति किस लिए की जाती है कि सामने वाला आदमी मुझे खुश हो जाए और मेरा काम हो जाए, ये तो स्वार्थ बुद्धि होती है उसी में।
मुझसे खुश हो जाए और कुछ मिल जाए। हाँ। हम्म।
लिए भगवान के सिवाय किसी की स्तुति मत करो।
नहीं करनी। हम्म।
तो ये जो नियम है वो नियम रखो।
हम्म।
खाना खा के बैठे हो तो भी पारण चलता है, वो भी करो। अगर उपवास रखना है तो फल फलहार करो, जूस पियो, चाय पानी करो।
हम्म।
किंतु कई लोग होते ऐसे होते कि ये उपवास तपास क्यों है, ऐसे वहां में प्रश्न किया जाता है कि फिर अपने पुराने लोग क्यों उपवास करते हैं, क्यों फास्ट रखते हैं।
पूछते होंगे ना फिर, हाँ, क्यों करते थे? हम्म।
तो इसका है कि अपन हर टाइम खाने लगे और अपनी चक्की चालू भी रखी तो आपका मन उसी में रहता है कि अगर आपने फल अच्छा दिया किसी ने खाने को तो एक उनके एक छोटा सा पीस लेने का मन चाहा, वो खाया तो फिर लालसा निर्माण होती है, फिर आओ और खाने के लिए वो मोह निर्माण होता है।
हम्म। हम्म। और चाहिए, और चाहिए, लाल। वाह।
इसीलिए कोई नहीं खाने का निश्चय किया तो संयम से अपन उससे अलिप्त रहते हैं और एक पवित्र भावना निर्माण हो जाती है कि नहीं मुझे पारायण करना है और पारायण करने के लिए मैं नहीं खाऊंगा, मैं खाली थोड़ा सा दूध लेके मैं, कि मन और तन दोनों भी अपने स्वच्छ रहने के लिए ये उपवास करते थे।
संयम। हम्म। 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 हम्म।
अगर आप चाहते हो तो उपवास कर सकते हैं, किंतु शरीर को कष्ट देकर पारण नहीं करना, भगवान की पूजा नहीं करना, ये बाबा का अपने को अनुग्रह है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए ऐसी कुछ जरूरत नहीं, किंतु शुद्धता, स्वच्छता और मन और तन की
जरूरी है। सबसे जरूरी ये बात है कि तन और मन की।
स्वच्छता यही रखना ये साईं भक्तों का कर्तव्य है।
वाह, अच्छा। गुरुजी, आपने इतने सालों तक बाबा के चरणों में रह के Guru Purnima का दिन मनाया है, तो कुछ खास यादें या फिर ऐसी कुछ अनुभूति Guru Purnima के दिन की आप बताना चाहेंगे हमारे Saileela TV के दर्शकों से?
छत्तीस साल सर्विस में बहुत सारे Guru Purnima के उत्सव हो गए।
हम्म, हम्म। हम्म।
बाबा की कृपा तो इतनी थी
हम्म।
कि बहुत कम टाइम में मुझे मुख्य पुजारी के पोस्ट मिल गए।
अच्छा।
और सभी नियम
हम्म।
Guru Purnima का उत्सव हो, रामनवमी का हो, विजयादशमी का हो, सभी संस्थान के संहिता के अनुसार जैसा परंपरा चल रहा है वो परंपरा के अनुसार महोत्सव मनाने का ये हमारा हम परम कर्तव्य समझते थे।
हम्म। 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 हम्म।
और बहुत सारे जितने साल में अनुभव आए हैं, Guru Purnima के दिन लोग बाबा को गुरु मानकर पूजा करने के लिए आते थे, बहुत कीर्तनकार आके कीर्तन करते थे।
हम्म।
हमें तो कभी के मैं बाबा की पूजा पाठ, बाबा का वहाँ का वो देखने के लिए हमें कीर्तन सुनने को भी नहीं मिलता था, किंतु जो कानों में कीर्तन गुरु का महत्व आता था, उनका कभी-कभी आवाज अंदर आया तो हम सुनते थे।
हम्म। हम्म।
तो बाबा स्वयं के गुरु है ये मानना, ये अपना कितना मन की तैयारी होनी चाहिए, कितना बड़प्पन चाहिए, ये सीखने को जरूर मिला।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि आप जो करते हैं, आपका जो पिंड है वो षड विकार से लिप्त हुआ है और बाबा का षडगुण समन्वित बाबा होते हैं कि बाबा के श्री, औदार्यो, वैराग्यो और शांति, ये जो छह गुण है वो छह गुण भगवान के पास होते हैं और काम, क्रोध, मोह, मद, मत्सर ये आदमी के पास होता है।
हम्म। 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 षट्रिपु।
तो गुरु को शरण जाने के लिए, गुरु को पाने के लिए आदमी को क्या करना चाहिए, इसकी सीख हमारी नौकरी में बाबा ने मुझे सिखाई है।
हम्म। अच्छा।
कि बाबा की पूजा करते समय यांत्रिक रीत्या पूजा नहीं करना है कि बाबा मेरे गुरु है, कि अपने को बाबा की पूजा करनी तो बाबा की पूजा कभी-कभी ऐसा लगता है कि दीदी क्या बताऊं कि वो अनुभव बहुत है, मगर ऐसे भी अनुभव है कि बाबा ने स्वयं मुझे सिखाया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम, मेरी एक आदत थी, मैं अभी उदाहरण में बताऊं जाऊंगा कि जब बाबा का मंगल स्नान की तैयारी हो रही थी काकड़ आरती के बाद, तो वहाँ हमारे कलाकार संस्थान के वहाँ भजन करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और मेरा पूरा पहले से ही मानना है कि मंदिर में जो घटना होती है वो बाबा के आज्ञा से होती है।
हम्म। वाह।
वही चाहे वो कोई आरती बोले, कोई आरती करे, कोई गाया गाना गाए, कोई भजन गावे, वो मगर जो बाबा को पसंद है वही होता है। ये मेरा दृढ़ निश्चय था और उसी से मुझे बाबा का अनुभव भी आया। तो वो जो गाना गाते थे तो उसी से हम बाबा की स्नान की तैयारी करते थे, मगर मेरा कान गाने के ऊपर था, ध्यान बाबा की तैयारी करने को लगता था।
हम्म। अच्छा। हम्म। काम पे था, हाँ।
तो उसी में हर दिन एक सीख हमें मिलती थी, उस गाने में से क्या लेना, सुनना है, कोई सुन आपको सुना रहा है, बातों बातों इतना सुनो कि उसी में से आपके को कुछ लेने की बात है क्या, ये पहला सुनो।
कैसे? हाँ। हम्म। हम्म।
खाली मनोहर उदास जैसे अनूप जलोटा जैसे गाते हैं, उनका संगीत ऐसा है, उनका ये ऐसा है, उनका वो मत देखो, उसमें से अपने को क्या लेना, ये इंपॉर्टेंट दिखाना।
हम्म।
ये क्यों कि ये गाना सुनने की आदत मुझे बाबा ने दे दी, इसलिए वो गाने में से जो उपदेश था वो मुझे हृदय को छूता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक Guru Purnima का दिन हो या कौन सा भी उत्सव हो, तो स्नान कर, एक उदाहरण मैं देता हूँ कि जब गाना वो गाते थे
हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ।
तो गाना का अर्थ मेरे मन में आता था,
हम्म।
बाबा को नहलाना है, मेरे परमेश्वर को नहलाना है। मैं देख रहा हूँ कि पानी ज़्यादा ठंडा भी नहीं चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए, ये तो अपना फर्ज है।
गरम तो गरम भी नहीं चाहिए।
वो देखा, देखते देखते भी हमारे कलाकार गा रहे थे, साईं मुझे दर्शन दे देना है।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ।
तो उसी एक सेंटेंस है बहुत बड़ा, तो पूरा गाना मुझे याद नहीं है, मगर
हम्म।
मेरे अंदर तेरी लहरें और रिश्ता है सदियों का, जैसा नाता होता है सागर और सरिता का।
हम्म। वाह वाह। हम्म।
तो मन में आता था कि बाबा कौन सी मेरी पुण्याई होगी कि अनंत कोटि का ब्रह्मांड है कि मुझे नहलाने के लिए मैं उनकी तैयारी कर रहा हूँ, कौन सा ऐसा पुण्य होगा मेरे माँ और पिताजी का, मुझे मैं मेरे भगवान को मैं नहलाने के लिए तैयारी कर रही है।
हम्म।
और वो ऐसा अनुभूति होती थी, मेरा रोम रोम खड़ा होता था वो गाना सुन के कि बस बाबा इतने बड़े आप भगवान हो और इतनी छोटे आदमी से आप सेवा ले रहे हो, ये सारी पूरी जनता आपके दर्शन के लिए तरस रही है।
वाह वाह वाह।
और, और वो तरस के मुझे इतनी से अलग समझकर मुझे अपने को नहलाई का सौभाग्य प्राप्त होता है, ये मुझे वहाँ रखता है रोम रोम खड़े होते हैं।
वाह। वाह वाह।
तो पूरी भक्ति से बाबा मेरे हाथ से नहाते थे। बाबा को मैं विनती करता था कि बाबा आप ड्रेस पहनना है तो देखो अभी आज ये ड्रेस है, मगर आपको ऐसा है कि अच्छा लगा तो अच्छे पहनने का, मगर मेरी और तेरी दोनों की इज्जत नहीं देने का, जाने का, अच्छा पहनो, मैं नहीं पहना था आपको, आप अच्छे पहना ले लो।
आप पहन अ, हाँ, हाँ।
तो अभी ये सारे लोग बोलते हैं, सही भक्त भी बोलते हैं कि आप दो मिनट में बाबा का श्रृंगार पूरा करते थे, फटाफट कपड़ा पहनाते, मगर मैं नहीं पहनता था, मुझे मैं नहीं था उसी टाइम, बाबा स्वयं पहनते थे, बाबा स्वयं करते थे।
हम्म। वाह।
तो वो ड्रेस पहनने के बाद जब विनती की तो बाबा मानते थे,
हम्म।
और कभी-कभी बाबा को कपड़ा नहीं पहनने का तो वो कपड़ा अच्छा नहीं आता था।
अच्छा।
कई बार ऐसा अनुभूति हुई कि किसी का वहाँ पहले तो अभी तो वो कपड़े का रूल निकला है, पहले ऐसा नहीं था।
हम्म।
कोई भक्त लाएगा मंदिर प्रमुख के पास दे देगा कि मेरा कपड़ा कल सुबह आरती के लिए पहना हो, तो हो सके किसका नहीं तो हम वो पहनते थे।
पहना तो।
तो एक दिन ऐसा ही आया था, Guru Purnima का दिन था पहले दिन, दूसरे दिन Guru Purnima थी और पहला उत्सव का पहला दिन था।
हम्म। उत्सव के पहले दिन, हाँ।
तो एक किसी भक्त ने मुझे पास, मेरे पास कपड़ा दिया था, बहुत महीना डेढ़ महीना हो गया था, मैं वैसा ही लॉकर में रख दिया, पहनाएंगे पहनाएंगे। वो कपड़ा मुझे भी बहुत पसंद था।
हम्म।
क्या बाबा के मन में आया उधर, हमारे साहब ने वो कपड़ा दे दिया, मैंने बाबा को पहन गया तो वो कपड़ा छोटा हो गया, वो फेंक दिया, दूसरा कपड़ा लाओ, दूसरा लिया, वो भी कपड़ा नहीं आने लगा।
हम्म। अच्छा।
एक दो तीन बार हो गया, मेरे पास साहब आ, एक ऐसी एक रीति कि मुझे ऐसा लग रहा है कि बाबा का ये कपड़ा नहीं पहनने का, तो मेरे पास एक कपड़ा वो अगर पहन लिया तो बहुत देखेंगे बाबा की क्या मर्जी।
हम्म। हम्म।
तो मैंने वो लॉकर की चाबी दी थी, चौबदारी के पास उन्होंने ड्रेस लाया
अच्छा, जो मैंने पहले ला के दिया था किसी भाविक भक्त ने।
किसी भावी भक्तों ने,
हाँ, अच्छा।
तो मैंने वो लाया, झट से पहन लिया बाबा ने।
वाह।
और वो मोरपंखी कलर बोलते उसको, उससे मुझे बाबा बहुत पसंद आती थी, बोल के बाबा इतने सुहाने लगती, कृष्ण कन्हैया का दर्शन मुझे होता था उसी में।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। क्या बात है।
और जब जब मैं बाबा को मोरपंखी का कपड़ा पहना चाहता है तो शिरडी माझे पंढरपूर के पहले जो ग्यारह वचन चलते उसी तक हम बाबा को निहारते रहते थे कि बाबा आज कितने अच्छे लग रहे कि मेरा कृष्ण कन्हैया, आप मुझे पांडुरंग विठ्ठल स्वरूप आप दिख रहे हैं।
वाह, वाह।
तो मुझे आंखों में जल आता था, तो साहब मुझे आके कभी भी टोकते थे, हाँ आज पांडुरंग का दर्शन मिल गया आपको, ऐसे बोलते थे, क्योंकि उनको मालूम था कि मैं विठ्ठल स्वरूप बाबा का दर्शन कर रहा हूँ।
हाँ, हाँ। हम्म।
तो वो उस दिन पहने लिया बाबा ने ड्रेस।
हम्म।
फिर शिरडी माझे पंढरपूर के समय वो मेरा तरीका, तो वो बाबा को, बाबा यार किन कितने मन कौड़े होते, आज की एक महीना कपड़ा ऐसा ही पड़ा रहा और आज आपको पहनना था, कितनी जिद पकड़ के लेते हैं आप लोगों, वो भक्तों को भी आनंद होगा वो कपड़ा भी।
वाह।
तो बहुत बहुत शुक्रिया बाबा ये कपड़ा पहन लिया। तो झट से मुझे भी पांडुरंग विठ्ठल रूप दर्शन, तो ये बार बार होता था।
तो ऐसे बहुत सारे अनुभव है कि हम अनुभव बताते रहे और आप पूछते रहे तो दो घंटा भी चला जाएगा। तो Guru Purnima का उत्सव भी बाबा का, मेरे गुरु का दर्शन बाबा के स्वरूप में मुझे हुआ है। और जब सुबह सुबह हम जाते थे तो वहाँ साढ़े चार बजे की आरती थी तो तीन बजे हम ऑफिस खोल के मंदिर खोलते थे, वहाँ कोई नहीं था, कोई नहीं। हम इतने भाग्यवान थे, पूरा मंदिर में मैं और बाबा।
हम्म। वाह वाह वाह।
बाबा की मच्छरदानी निकालने के बाद बाबा दर्शन देते थे पहले बार।
वाह वाह वाह।
मैं इतना सौभाग्य था, इतना मेरा कि मेरे माँ और पिताजी का पुण्य था कि पहली बार बाबा के चरण कमलों में माथा टेकने का मुझे वो मौका मिलता था और बाबा मुझे दर्शन देते थे। पत्रकारों ने मुझे बताया है कि ठंडी के दिन में बाबा का मूर्ति कैसी लगती है आपको, तो आम आदमी जैसी मूर्ति लगती थी मुझे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं पत्थर है और मैंने पत्थर को स्नान करा रहा हूँ। कि बाबा का मूर्ति का वैशिष्ट्य है कि कोई भक्त जो समाधि मंदिर में आवे तो किसी कोने में खड़े हो गए तो उसी कोने में से बाबा मेरे तरफ देखते हैं, ऐसा भक्तों को अनुभूति आती है और अनुभव है।
हम्म।
और ये परम भाग्य हमको ये मिला तो ये सौभाग्य है। और कुछ होगा कि बाबा ने इतनी बड़ी मुझे मेरे ऊपर कृपा की है। तो बहुत सारे अनुभव है। और ये गुरु परम Guru Purnima का उत्सव शुरू किया तो एक इतिहास ऐसा है कि Guru Purnima का उत्सव बाबा देहधारी थे तब से चालू है।
हम्म।
साई चरित्र में तो इसका उल्लेख नहीं है कब से शुरू हो गया, बल्कि साई चरित्र में जो बाबा के साथ भक्त थे, काका महाजनी, काका दीक्षित, दादा साहेब खपर्डे, गोपालराव बुट्टी, तात्याबा कोते, श्यामा देशपांडे, ये सब भक्तों, नुलकर वकील और बाला राम मानकर, ये सभी बाबा को गुरु मानकर पूजा करते थे।
नहीं है। हम्म। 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 हम्म।
एक किताब में पढ़ाया है मन के पहले Guru Purnima का दिन सभी लोग वहां बाबा को गुरु मानकर बाबा की पूजा करने के लिए आए थे और बाबा पूजा करने के लिए विनती कर रहे थे बाबा को।
हम्म। हाँ।
किंतु बाबा ने वो जो चूल्हा के सामने खंबा है उसकी पूजा करने की आज्ञा दी दी।
खंबा है।
मगर नुलकर वकील बहुत जिद्दी थे, अब कुछ भी करो आप, आपकी आज्ञा है तो हम उनकी पूजा करेंगे, मगर आपके पाँव की मुझे पूजा करनी है, जिद पकड़ करके थे। तो कभी कभी भगवान को भी झुकना पड़ता है भक्तों के भक्ति के सामने।
झुकना पड़ता है अपने भक्तों के लिए।
इसका अनुभूति नुलकर वकील को आया। नुलकर वकील ने जिद पकड़ ली तो बाबा ने पूजा करने के लिए हाँ ठीक है कर लेती तुझे मन की शांति। तो पहली बार नुलकर वकील को सौभाग्य मिला बाबा की चरण कमले की पूजा की।
हम्म हम्म।
बाबा के ग्यारहवें अध्याय में गया कि बाबा के माथे को कोई भी टीका नहीं लगाता था, बाबा किसी भी स्पर्श करने नहीं देते थे।
हम्म।
मगर नुलकर वकील के स्नेही पंडित नामक भक्त थे, उसको पहला मान मिल गया और वो बाबा ने दिया उनकी भक्ति देखकर।
हम्म। अच्छा।
वो तो बाबा को मानता ही नहीं था, बाबा को कोई परमेश्वर है या साधु है या संत है कोई नहीं मानता था।
कुछ भी नहीं। हम्म।
वो खाली यही होता कि मेरे गुरु मेरे सामने बैठे हैं, इसलिए मैं बाबा को त्रिपुंड लगावे।
हम्म।
इसे पहली बार पंडित ने त्रिपुंड लगाया, बाबा ने आराम से वो त्रिपुंड लगाने दिया।
वाह।
तो इसका जवाब दादा ने शाम को उनको बया के बाद आज तक कितनी बार हम पूजा करते तो आपके पाव के चरण कमलों में चंदन लगाते, मालसापति इधर लगाते, मगर माथे को किसी को नहीं लगाने दिया। आज ऐसा क्या हुआ कि जो पंडित उन्होंने, अरे वो वाक्य बहुत सुंदर है, मैं हम मराठी में बताएंगे वो वाक्य आपको कि पंडिताच्या त्रिपुंडाचा जिव्हाळा, आमच्या युवलाशा गंधाचा कंटाळा, हा भेदभाव का तुमच्यापाशी?
हम्म। हाँ। का बरं?
ये बाबा ने ऐसा किया कि ये भेदभाव क्यों?
हम्म।
पंडित तो बहुत बड़ी ज्ञानी पंडित है क्या वो, उनका तो सरनेम पंडित था।
हाँ। <laughs>
तो बाबा बोले नहीं, उनकी भक्ति ऐसी थी कि मुझे उन्होंने मेरा गुरु माना और त्रिपुंड लगाया, तो मैं उनका गुरु बन गया, तो उन्होंने लगाया तो क्या बोल सकता, मैं तो हतबल हुआ था, मैं कुछ नहीं बोल सका।
हम्म। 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 हम्म।
ये बाबा का अनुभव था।
हम्म।
भाई साई चरित्र का अभ्यास करते समय भक्तों की विनती है कि वो जो बाबा की लीला है, वो लीला करते समय वो लीला बाबा स्वयं भगवान है, अनंत कोटि के ब्रह्मांड नायक है, इसीलिए उनका वर्णन करते के, करने के पहले हेमाड पंत ने वेदांत दिया है और वेदांत समझने के लिए वो लीला है बाबा की, इसीलिए ग्रंथ की निर्मित ऐसी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसीलिए बाबा के साथ जो भक्त रहते थे वो कैसी रहन सहन करते थे, कैसे रहते थे, बाबा के साथ कैसे बोलते थे, बाबा को कैसा नमस्कार करते थे, ये देखना इंपॉर्टेंट है कि उसका आचरण।
हम्म। हम्म।
ऐसे से मैं भक्तों का यही बोलता हूँ कि उसी भक्तों से नवविधा भक्ति करने वाले भक्त है। कोई सख्य भक्ति है जो श्यामा देशपांडे की, वैराग्यपूर्ण भक्ति करते थे तो म्हालसापति, उस जमाने के अंबानी को गर्भश्रीमंत गोपालराव बुट्टी, आधा नागपुर उनके मालिक थे, उनके इतने बड़े श्रीमंत मगर बाबा के सामने नीचे मुंडी करके बैठते थे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
दादा साहेब खापर्डे, लोकमान्य टिळक के दहिना हाथ, कि उनके बातों बातों से सभा में अगर उन्होंने बातचीत शुरू की तो अंग्रेज सरकार को डर लगता था। मगर ये इतना विद्या वाचस्पति आदमी जब बाबा के पास आता था तो नीचे मुंडी करके बाबा के नजरा नजर कभी बैठाता नहीं था। तो ये उनकी रीति है, वो रीति से समझाओ। अभी एक अंधश्रद्धा है, अभी अभी लोग बहुत कर रहे हैं कि मुझे बाबा मिल गए, मुझे बाबा ने इधर फू-, दर्शन दिया है, बाबा कार्टून में दिख रहे हैं, बाबा वॉल के ऊपर दिखे हैं।
हम्म।
अरे आपको अनुभूति आती है इसमें, ठीक है, आपकी भावना हो रहा है, श्रद्धा हो रही है कि बाबा मुझे देखे, बाबा कभी दर्शन दे देंगे, क्योंकि बाबा का ये स्वभाव है कि आपकी अनन्य भक्ति है तो मैं उनको दर्शन दे दूंगा, मगर इसका बाजार मत करो, ये अंधश्रद्धा मत फैलाओ कि मुझे संचार हो रहा है।
हाँ। हम्म।
संचार होना का इतना आसान नहीं है। संचार होता था किसको? म्हालसापति को, कि खंडोबा का संचार हुआ था, किंतु उनका वैराग्य इतना बड़ा था, इतना बड़ा था कि फटी हुई धोती पहन के बाबा की सेवा करते थे, मगर बाबा के सामने हाथ नहीं फैलाया।
हम्म। अच्छा।
कोई भक्त उनको देने लगे तो वो ना बोलते थे, मुझे नहीं, जब मेरे बाबा की आज्ञा होगी तो मैं ले लूंगा। बाबा ने उनकी इतनी परीक्षा ली कि हंस राज नामक का भक्त उनको धोती और कहीं पैसा देता था तो बाबा ने मना कर दिया, नहीं मुझे मेरे भक्तों को भी ऐसा कुछ नहीं करूँ करने दूंगा कि लालच निर्माण मत करो, वैराग्य है वैराग्य रहने दो। तो ये वैराग्य पूर्ण म्हालसापति बाबा का भगवान का षडगुण है, उसी में से वैराग्य पहला गुण है और वो वैराग्य उनके पास था, इसीलिए खंडोबा का संचार उनको होता था।
हम्म।
और अभी अपनी ऐसी अवकात है कि अपने इतने गुण है कि आपके पास कि जो बाबा आपके अंग में आएंगे और बाबा को आपको संचार करके बोलेंगे, नहीं यार, उसको तन मन धन से भक्ति करना चाहिए, अपनी अवकात देखनी चाहिए। तो लोगों को बसाओ, लोगों को बताओ कि ये संचार हो रहा है, मुझ में बाबा आ रहे हैं, ये अंधश्रद्धा है, किसी ने भी इसके ऊपर ये नहीं रखने का। और आपको सोशल मीडिया में अपन वो गूगल पे जाके कुछ भी कर सकते हैं उसमें, मगर ऐसा हो नहीं सकता है कि आप बाबा उधर से ठीक है ना, बाबा ने दर्शन दिया तो अनुभूति लो, अनुभव लो, दूसरे को बताओ कि बाबा ऐसे ऐसे दर्शन देते हैं, मुझे अनुभव आया है, मगर ऐसा मत करो कि उसका बाजार मत करो।
भरोसा नहीं कर।
बाबा ऐसे इतने सीधे साधे नहीं है। बाबा की विरुद्धावली अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज, अपनी क्या औकात है? षड विकार से लिप्त हुआ अपना आती, किसी के क्रोध आता है, किसी के लिए लालच निर्माण हो जाती है, फ्रॉड करने की बुद्धि होती है, तो आपके अंग में थोड़ी बाबा आएंगे। यह अंधश्रद्धा है, इसलिए विनती है सब साई भक्तों की इसके ऊपर भरोसा मत रखो और विश्वास मत रखो। जिनको अनुभूति लेनी है, अनुभव लेना है, तो अनन्य भाव से शरण जाकर बाबा की प्रार्थना करो, बाबा का दर्शन करो, साई चरित्र पढ़ो, स्तवन मंजरी नामक स्तोत्र है उसका स्तवन करो, वो बोलो, अनुभूति स्वयं अनुभव आ जाएगी। बाबा आते हैं, बाबा स्वप्न में दृष्टांत देते हैं और आज तक किसी को ही लोगों को दिया है तो आपको भी वो आएगा। इसीलिए ये मत करो या अंधश्रद्धा मत करो, किसी के अंग में बाबा जाते नहीं जाएंगे नहीं कि वो अवकात किसी की नहीं है।
जिस स्नेह भाव से माँ का और उसके पुत्र का जो एक रिश्ता होता है, और हर पुत्र के लिए, हर अपत्य के लिए अपनी माँ ही पहला गुरु होती है, तो इसी तत्व से हम Shri Saibaba का गुरु तत्व कैसे जाने?
बाबा की आरती जब माधवराव आडकर ने लिखे हैं, उसी में एक दूसरे ही सेंटेंस कि जयामणि जैसा भाव तया तैसा अनुभव।
हम्म।
जिस स्वरूप में बाबा को देखे उस स्वरूप में बाबा दर्शन देते हैं, इंपॉर्टेंट।
हम्म।
ये तो सही बात है, मगर बाबा गुरु है इसीलिए कि बाबा ने स्वयं बाबा का आरती निर्माण करते समय बाबा का तीन स्वरूप बाबा में स्थित है, रज तम सत्व, यानी ब्रह्मा विष्णु और महेश।
हम्म। हम्म।
इसलिए बाबा को गुरु मानकर बाबा की प्रार्थना की जाती है कि गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
हम्म।
ये बाबा सभी के गुरु है, इसीलिए बाबा का रहन सहन, चलना फिरना, बोलना, हंसना सभी भक्तों के लिए था। तो बाबा ने अपरंपार जो जो लीला की द्वारकामाई मंदिर में हो, तो वो सब लीला भक्तों के लिए की है कि बाबा का अनुग्रह करने का तरीका ही ऐसा था कि नाना साहेब चांदोरकर बोलते थे अपने बाबा के पांव दबाते दबाते बाबा की सेवा करते करते तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया ये श्लोक बोल रहे थे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो बाबा ने उनको बोल दिया कि बाबा तू किस लिए बोल रहा है, तू जरा जोर से बोल। तो बोले नहीं, मैं मेरे मन में बोला कि किसी को डिस्टर्ब नहीं हो जाए इसलिए मैं मन में बोल रहा हूँ, नहीं तो, तो सब ये सब का रहने दो, मेरे लिए जोर से बोलो। तो वो तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया श्लोक जोर से बोलने के लिए उन्होंने बता दिया।
हम्म। हम्म।
तो उसका अर्थ भी पूछा।
हाँ।
तो उसका अर्थ पूछने के बाद नाना साहब चांदोरकर ने बोल दिया कि जो परंपरा से अर्थ चल रहा है कि आपको अगर ज्ञान चाहिए तो गुरु को अनन्य भाव से शरण जाना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
शरण जाने के बाद बाबा भगवान की सेवा करनी चाहिए गुरु की।
हम्म।
गुरु को परमात्मा परमेश्वर मानकर उनकी सेवा की और गुरु प्रसन्न हो गए तो गुरु को प्रश्न अति विनम्र होकर प्रश्न पूछना और वो प्रश्न का जवाब जब गुरु देंगे तो तद्वितीय परिणपातेन परिप्रश्नेन सेवया ते ज्ञानम तत्व दर्शनाते।
हम्म।
एक्चुअली तत्व जब तक शरण नहीं आते तब तक वो गुरु नहीं देते। बाबा का तरीका था, बाबा हर भक्तों को ज्ञान देते थे, मगर बाबा उनकी परीक्षा भी लेते थे कि परीक्षा लेकर म्हालसापति की म्हालसापति की बहुत परीक्षा ली और जब परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए तो अपना प्राण ब्रह्मांड में देने के लिए उन्होंने तीन दिन अपना शरीर रक्षण करने के लिए उनको लायक समझा म्हालसापति को।
हम्म। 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 अच्छा।
इतने सारे भक्त थे, श्यामा देशपांडे लड़वार था कि जो अधिकारवाणी से बोलता था कि अगर इस औरंगाबाद का लेडीज को एक साल के अगर क्षमता नहीं होगी तो ये नारियल तेरे माथे पे फोड़ कर मैं तुझे बाहर निकालूंगा। इतनी अधिकारवाणी थी उनकी, सख्य वक्तत्व सख्यत्व थी, मगर उनको भी नहीं बताया कि वो चंचल है, उनको मालूम था।
हम्म।
इसलिए म्हालसापति की परीक्षा लेकर म्हालसापति के गोद में तीन दिन अपना शरीर रखने के लिए विश्वास था बाबा को, इसीलिए बाबा का तो वैराग्य गुण था वो म्हालसापति के पास था। तो कई सारे भक्तों की प्रार्थना वो परीक्षा लेकर ही उनको अनुभूति देते। अभी बाबा गुरु है इसलिए कि वो तीन गुरु, तीन परमात्मा का गुण उन्हीं में ऊपर है। तो चौथा गुण भी एक है, संतों के पास होता है, वो परमेश्वर के पास नहीं होता।
अच्छा।
परमेश्वर के पास ये गुण ऐसा है कि घेशी तेव्हा देशी ऐसा असे उदार, कुछ लेता है इसलिए वो देता है, ये भगवान है।
हाँ। अच्छा। हम्म।
मगर कुछ नहीं, उलट पाप्यावरी प्रीती आलोट त्यांची वसत असे, हे बाबांचं हे संतांचं तत्व आहे। कारण एक गुण आहे तो अकारण कारुण्य भाव जो अपने संतान के लिए माँ माँ के पास होता है, वो अकारण कारुण्य, कितना भी लड़का कितना भी मस्ती करे या कितना भी कुछ करे, मगर अपने लड़के के ऊपर स्नेह भाव होता है वो माँ का।
हम्म। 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 माँ का होता
और माँ का दरबार, माँ का कोर्ट ऐसा होता है कि उसको शिक्षा नहीं करती, वो उनको सुधारने के लिए मौका देती है। और ये गुण बाबा के पास था, अकारण कारुण्य भाव था, इसलिए बाबा को आई भी बोलते थे।
हम्म। हम्म।
बाबा को आई बोलने का कारण यह है कि बाबा दासगणु महाराज के ऊपर उन्होंने इतनी कृपा की कि उनको संत चरित्र जो बाबा के काल में थे उनका चरित्र लिखने के लिए आज्ञा दी थी।
हम्म।
तो ये दासगणु महाराज सभी भारत भर उन्होंने भ्रमण किया, सभी संतों की इकट्ठा करके इंक्वायरी सब ग्रंथ लिखा, संत लीलामृत और संत कथामृत दो ग्रंथ लिखे। तो वो प्रवचन करते थे, कीर्तन करते थे। एक प्रसंग ऐसा है कि इसमें से मैं आपको बताता हूं कि जो मन में है वो इच्छा पूरी करती है लड़के की माँ, तो वैसे बाबा भी इच्छा पूरी करते थे।
हम्म। हम्म।
इसका उदाहरण यह है कि जब दासगणु महाराज रेंगे वकील के यहाँ गए थे उत्तर प्रदेश में, तो उनका एक ऐसा दिनक्रम था, सुबह उठना, पूजा पाठ करना, नाश्ता करके बाहर प्रवचन करने के लिए जाने का, रात को कीर्तन करने का, आने का, विश्रांति लेने का। तो वो कीर्तन भजन प्रवचन करते करते भक्ति कैसी करनी चाहिए, भगवान कैसा है, उनको मिलने के लिए क्या करना चाहिए, ये सब बताते थे।
हम्म। हम्म।
और उनका अनुसार, उनका अवसर इतना असर पड़ता था भक्तों के ऊपर, उनका सुन सुन के भक्तों लोग भक्ति करते थे, क्योंकि बाबा के बारे में भक्ति निर्माण करने का वो जो तरीका था दासगणु महाराज का, वो सब कीर्तन से प्रवचन से लोग सुनते थे।
हम्म। हम्म।
तो वो प्रवचन करते करते एक दिन मन में आया कि मैं इतना लोगों को बताता हूँ, मैं कीर्तन करता हूँ और लोगों का असर पड़ता है, लोग भक्ति मार्ग में जाते हैं, मगर मेरा क्या होगा, मुझे क्यों अनुभूति नहीं आती, मुझे अनुभव क्यों नहीं आता।
अच्छा। हम्म।
और वो फूट फूट के रोते थे रात को।
हम्म।
आठ दस दिन वो रह गए।
हम्म।
वो न्यायाधीश को ऐसा लगा कि उनको कुछ दर्द है, मगर वो बोलते कि मेरा दर्द आप नहीं समझेंगे, वो बाबा समझेंगे।
हम्म। अच्छा, हाँ।
तो वो सब कार्यक्रम खत्म होने के बाद शिरडी में आए।
हम्म।
शिरडी में आने शिरडी में आने के बाद बाबा का तो पहला जवाब था, किसी को कहाँ करूँ, कहाँ से आए आप, आप कैसे हैं, तो ये पहले बताते थे।
हम्म। हम्म।
तो दासगणु महाराज ने बाबा को बोल दिया कि नजरा नजर कभी नहीं होती थी, नीचे देखकर बोलते थे पाँव के पास। और वो बाबा को उन्होंने बता दिया कि बाबा आपको सब मालूम होता है, मगर आप खाली प्रोफेशनल रहते हैं और ऐसे बोलते हैं कि आप कैसे हो, आपको सब मालूम है मुझे क्या चाहिए, मगर आप नहीं देते, आप भेदभाव करते हैं।
हम्म।
अरे गनू तुझे क्या चाहिए मुझे मालूम है, मगर तू ऊपर सर तो उठा, मुझे ऊपर देख तो सही।
हम्म।
तो ये बोलने के बाद उनको भरोसा हो गया कि बाबा आज कुछ आपको नया दिखाने वाले हैं।
अच्छा। हम्म।
इसलिए उन्होंने बाबा के ऊपर देख लिया तो बाबा स्वयं विठ्ठल बन गए।
ओहो।
वाह, वाह!
और पांडुरंग के स्वरूप दर्शन दिया तो उनकी वैखरी बाहर पड़ गई, उनका अभंग उनकी रचना हो गई मुंह से कि शिर्डी माझे पंढरपूर साई बाबा रमावर, शुद्ध भक्ती चंद्र भागा भाव पुंडलिक जागा, याव याव अवघे जन करा बाबा सी दर्शन।
वाह, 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 वाह! हम्म.
आणि सद्गुरु बाबा साई धाव पाव माझे आई,
माझे आई.
ये शिरडी माझे पंढरपूर का निर्माण ऐसा हुआ आरती का द्वारका माई में बाबा के सामने।
हम्म, वाह, वाह!
तो जो आपको चाहिए वो देने वाली माँ होती है, इसीलिए अकारण कारण भाव समझकर जो जो इच्छा पूरी करने वाले हमारे बाबा है, इसीलिए सभी भक्तों की माँ बाबा है, इसीलिए गुरु माउली उनको बोलते हैं।
वैसे वाह, वाह!
उनको माई बोले है बाबा को, साईनाथ गुरु माझे आई मजला ठाव द्यावा पाई, ये प्रार्थना करते हैं। इसलिए अब साईं बाबा अकारण कारुण्य भाव से माँ बन गई सभी की। दूसरा कारण है कि महाराष्ट्र में जो ज्ञानेश्वर महाराज का अवतार हुआ तो अवतार में स्वयं भगवान की भगवत गीता का संस्कृत का सब विश्लेषण करके ज्ञानेश्वरी भावार्थ दीपिका नामक ग्रंथ उन्होंने लिखा है।
हम्म.
उसमें प्रपंच के उदाहरण देकर ज्ञानामृत सबको पिलाया।
हम्म.
इसीलिए सब हमारे वारकरी संप्रदाय के लोग, सभी जगत के लोग ज्ञानेश्वर महाराज को माउली बोलते थे, माँ बोलते थे।
माँ.
और वही भगवत गीता बाबा ने चल के दिखाई, बाबा ने शब्द पांडित्य नहीं किया, इसीलिए वो माँ बन गए।
हम्म. हम्म.
तो इसका उदाहरण मैं देता कि बाबा भगवत गीता कैसे चलाते थे, कैसे दिखाई।
हम्म.
तो बाबा का तरीका था, संतों का तरीका ये होता है कि आधी केले में सांगितली, पहले बार वो कर्म करते थे, बाद में बताते थे।
हम्म. हम्म.
तो एक तीसरा प्रहर का यानी कि साढ़े तीन चार का टाइम था बाबा, तब जहां वाल के ऊपर दिया पानी में जलाया, चमत्कार किया, उसी ऊपर बाबा ऐसे बैठते खड़े होते थे।
हम्म. हम्म. अच्छा.
जहां बाबा खड़े होते थे वहां एक अभी छोटा मंदिर बना हुआ है बाबा का चूल्हा के पीछे, और वहां पादुका है, वहां बाबा खड़े होते थे।
हम्म.
और जिस वाल के ऊपर बाबा अपना हाथ रखते थे वो हाथ के वही निदर्शक है, छोटी छोटी पादुका वहां रखी है। अभी कभी द्वारका में मंदिर में गए तो वो दर्शन देखो, वहां बाबा खड़े होकर घंटों तक बाबा वहां बातचीत करते थे।
वाह!
और ये प्रमाण है इसका कि वहां द्वारका में भी वो अभी भी ध्यान लगाया तो उस स्वरूप में दर्शन देते हैं।
ओहो!
तो वहां बाबा खड़े हो रहते, रह गए थे। तात्या कोते पाटिल, श्यामा देशपांडे और गांव के बहुत लोग वहां खड़े थे, बातचीत हो रही थी दोनों के। इसी में अपनी लक्ष्मीबाई शिंदे वहां आई।
अच्छा.
तो लक्ष्मीबाई शिंदे आते आते ही बाबा ने उनको बोल दिया कि माँ मुझे भूख लगी है, जल्दी रोटी बना के लाओ।
तो वो क्या सुहाना प्रसंग था। अनंत कोटि का ब्रह्मांड नहीं कि जब एक लेडीज को खाने के लिए रोटी मांगते थे, उनको बाबा को परमेश्वर के रूप में देखने वाले लोग शिरडी में थे।
हम्म।
इसीलिए आज बाबा की सभी संतों की समाधि या बाबा को संत मानने के लिए आम जनता यहाँ आती है। ये इस कारण कि बायजाबाई कोते, तात्या कोते, श्यामा देशपांडे, काका महाजनी, लक्ष्मीबाई शिंदे, ये लोग बाबा का परमेश्वर तत्व मानते थे।
हम्म।
इसीलिए उनके ऊपर अधिकार वाणी से बाबा उनके साथ बात करते थे और उनका भक्तों का अधिकार भी बाबा के ऊपर चलता था। तो वो उन्होंने जल्दी जल्दी जाके उन्हें रोटी बना के लाया और बाबा के सामने रख दी। बाबा ने वो रोटी उठाया और एक भूखा कुत्ता रास्ते से जा रहा था, उसी के सामने रख दिया। वो कुत्ता ने भाग के वो रोटी खा ली। तो इनके आंखों में जलाया, इतनी जल्दी इतनी भूख लगी हुई बाबा बोले और एक टुकड़ा भी नहीं खाया तुमने, तो कुत्ते की धन दी।
हम्म।
तो बाबा का उपदेश, बाबा बोले भूखों की अगर भूख तूने जान ली तो मेरी प्राप्ति हो जाएगी।
हम्म।
ये गलत बात है कि मैंने खाना नहीं खाया, खाया है, वो भूखा है, वो बोल नहीं सकता, मैं बोल सकता हूँ, मगर वो बेचारा बोल नहीं सकता।
हम्म।
उसकी भूख की अगर तू जान ली तो उसको प्राप्त हो जाएगी। इसीलिए बाबा का जो वर्णन है, बाबा भिक्षा मांगते थे अनुग्रह करने के लिए। करतल भिक्षा पाच घरा तुरुतल बारा अष्टोप्ररा मांडूनी थिता प्रपंच सारा लोका शिकवी थी। हर चीज हर रीति बाबा की जो लीला थी वो करुणा के सागर थे, वो अनुग्रह करने के लिए जो पांच घर भिक्षा मांगते थे, इसका मतलब आपका अतिथि भोजन कराना, ये मतलब था।
हम्म।
इसे अतिथि भोजन अपने हाथों से होना है, इसलिए पांच घर भिक्षा मांगते थे। वो दिखलाने के लिए वो भिक्षा मांगते थे। हर चीज बाबा की थी कि वो अनुग्रह ही उसी में से था। तो वो अनुग्रह उनको मिल गया। और वो बार बाद में अगर मैं अभी सीधा साधे बोल देता कि जा तू रोटी ला और कुत्ते को खिला, तो बोलती कि बाबा आप भी पांच घर भिक्षा मांगते खाते हो और अभी भी कुत्ते को डालने के बहुत आपको कुछ काम नहीं है। तो ये मुझे मालूम था ये तू बोलेगी, इसीलिए नहीं मैंने पे किया। और ये तत्व अर्जुन को भगवान कृष्ण परमात्मा ने बताया है। अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिना देहेमाश्रितः प्राणापानो तथा व्यान पचाम्यन्नं चतुर्विधम। हर प्राणियों के हृदय में मैं हूँ और जो मुझे जानेगा उस, उसे मुझे मेरी प्राप्ति होगी। अनन्य भाव से शरण आने को मैं शरण देता हूँ। और बाबा ने स्वयं वचन दिया है कि उनका योगक्षेम मैं रखता हूँ। योगक्षेम अनन्याम चिंतयतो माम हे माम परिभाषते तेषाम अभियुक्तानाम योगक्षेम वहामि। बाबा ने स्वयं बताया कि जो अनन्य भाव से मुझे शरण आता है उस भक्तों की थाली कभी खाली नहीं होती।
कि मेरे भक्तांचे धामी अन्न वस्त्रास नहीं कमी, ये अनुभूति बाबा ने दी है। इसलिए हर भक्त यहाँ आता है तो वो हर इच्छा पूरी करता है। इसलिए बाबा करुणा का सागर है। और आरती में भी कई बार करुणा का समुद्र, करुणा सागर, करुणा मेघ बाबा को अनुभूति दी है, शब्द रचना की है। इसलिए बाबा अपने अकारण कारुण्य भाव से बाबा का भक्तों को पालन करते हैं। इसलिए हमारी बाबा माँ है और अपनी माँ का दर्शन लेना है तो हम भक्तों का आह्वान करते हैं कि जब द्वारकामाई में जावे तो द्वारकामाई में जाने के बाद बाबा जो धुनी के सामने बैठे बाबा है, उस बाबा की आंखों में देखो तो अपना माँ का प्यार दिखता है।
हम्म।
कभी वहाँ देखा कि मेरे बच्चे कभी आ रहे हैं, अभी अभी आया इतने ना दिन से, तो बाबा पुकारते हैं। बाबा करुणा भाव से अपनी राह देखते हैं। ये अनुभूति द्वारकामाई मंदिर में आती है आज भी, और ये अनुभव लो।
वाह।
इसीलिए ये गुरु का तत्व बाबा के है, इसलिए गुरु माई है बाबा, गुरु माउली भी है।
वाह वाह वाह। वाह, ऐसे लग रहा है गुरुजी आप बातें करते रहो और हम सुनते रहें। जिस स्नेह से, जिस प्यार से, जिस लगन से आप बाबा की सेवा करते थे, कई साई भक्तों ने वो देखा है, अपनी आंखों से देखा है। उनकी सेवा करते वक्त, उनको नहलाते वक्त, अभी भी आप बात कर रहे थे तो आंखें नम हो गई आपकी उन यादों से भी। मतलब जैसे एक माँ का प्यार होता है अपने बेटे की और कि उसको मैं अच्छा सजाऊं, और वो जब बहुत सुंदर दिखता है तो जिस प्यार से माँ देखती है वो ही रिश्ता मुझे आज महसूस हुआ। बाबा तो स्वयं माँ ही है, वो तो अपने भक्तों की तरफ हमेशा करुणा से ही देखते हैं। तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। आज Guru Purnima का दिन और पावन लग रहा है आपसे बात करके। और मैं Saileela TV के दर्शकों की ओर से आपके बहुत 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 आभार प्रकट करती हूँ। गुरुजी आप आए आज और इतनी ज्ञान भरी बातें हमें सुनाई और आपकी अनुभूति हमें बताई कि आप कैसा महसूस करते थे Sai Baba की 36 साल आपने सेवा की। परम भाग्यशाली मानते हैं खुद को, और हम भी भाग्यशाली हैं कि Saileela TV के माध्यम से हम आपसे बात कर पाए। सो मैं आपका फिर से एक बार तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। शुक्रिया।
जय साईनाथ।
जय साईनाथ। और इसी के साथ अब हम हमारे दर्शकों से भी विदा चाहते हैं। नए कार्यक्रम से फिर से एक बार मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय श्री साईं।